ये भी कुशी की बात है कि हमारे पूर्वा प्रदेशा अद्यक्ष सम्भाणिय संचिन पाइलर्ट जी को CWC मेंबर के बाद में अखिल भारतिय कॉंग्रेश कमेटी का जनरल सेकर्टी बना करके चतिस गटका इनको इंचार्ज बनाया गया है ये हमारे बीच में पहली दफा इस पद मिलने के बाद में जिम्मेदारी मिलने के बाद में हमारे प्रदेश कॉंग्रेश कमेटी में हैं ये हमारे लिए बहुत बड़ी कुशी की बात है और तीसरी कुशी जो आपने देखा कि भारतिये जनता पार्टी के एहंकार को चूर चूर करके हमारा एक नोजमान साथी रुपेंदर कुन्नर जी जीत करके स्री करणपूर विदान्स बाक्षेतर से आए हैं वो हमारे साथ में आज पहली बार सामिल हुए हैं ये तीन कुछियां एक साथ में हमारे लिए प्रदेश कॉझ्रेस कमेटी के प्रांगण में आज हैं मैं इनको सबको मेरी ओर से प्रदेश कॉझ्रेस कमेटी की तरफ से बहुत-बहुत बढ़ाई भी देता हूं इनका अविनंदन भी करता हूं और इस राजस्तान की परची सरकार को चेतावनी भी देता हूँ कि आप जनता के आशिरवाद से सरकार में आये हैं तो जनता के जो मुद्दे हैं उन पे काम कीजिए जनता की भावनाओं के अनुरूपा आप लोग काम कीजिए जो दिल्ले से पर्ची आकर के जो आप काम कर रहे हैं इससे जनता खुश नहीं है और आपने देखा कि जनता ने बता दिया कि हमारे लिए हमारा स्वाविमान हमारा जो सम्मान है वो महत्वपूर्ण है नहीं कि मंत्री हमारे लिए महत्वपूर्ण है तो अभी नया नयी सरकार बनी है, मंत्री बन रहे हैं, मंत्रा ले बाटे जा रहे हैं, वो अपना कारिय ब्राहण कर रहे हैं, मैं उन पर ज्यादा टिका ठिपणी नहीं करना चाहता, केवल इतना निवेदन करना चाहता हूं, कि हमारे कौंगरेस के कर करता, हमारे नेता, सारे उठसाइथ हैं, और ये जो 2024 का अमारा लोग्षभा का चुनाव है, उसकी तैयारी हम पूरी तरीके से कर रहे हैं, तैयारी के साथ में चुनाव लड़ेंगे, चुनाव जीतेंगे, अट्टिया को सत्ता से अठाएंगे, और इंडिया आलाइंस केंदर में सत्ता में आएगा यह मैं निवदन करना चाहता हूं तो आज चुकी यूथ कॉंग्रेस की कारिय कारणी की बैठक है और हमारे तीनु ही अध्यक्ष अभिमिन्यु पूनिया जी सत्वीर जी और हमारे मूंड साब यह तीनु आए हैं और रूपे अधिकारी हैं उनको आगे की लोग सभा की तैयारी के लिए हम लोग एक रोड में बना करके इनको जिम्मेदारी भी देगी दन्यवाद कि अन्य प्रतिफक्ष क्यार कॉप सबक्रण करने नेश तारीक से काम करना है तो आप निश्यंत रहें 19 तारीक पहले नेता-प्रतिफक्ष Pas आजाएगा जब राजस्तान की विधानसवा चालू होगी, तो नेता प्रतिफक्स भी आ जाएगा, उनको हर मुद्दे के उपर, जनता के मुद्दों के उपर, हम लोग उनको सबग भी सिखाएंगे, उनको गलत काम नहीं करने देंगे, आमारी योजने बंद नहीं करने देंगे, जो जनहीत की हैं, और हम अच्छे तरीक बहुत अच्छा प्रभाव क्योंकि देखें भारत जोडो यात्रा देश में नहीं पूरे विदेशों में चर्चा का विश्य है कि जिस प्रकार से 4000 किलोमेटर की यात्रा राउल गांदी जी ने पैदल चल करके की और जिन मुद्दों को ले करके की वो मुद्दे बहुत मैत् आज न्याय के लिए यात्रा कर रहे हैं भारत जोडों के साथ साथ में उसका सेकर्ट भेज आप कह सकते हैं तो जो जिस प्रकार का वातावर्ण और जिस प्रकार की तानासाई जिस प्रकार का एंकार जो केंदर की सरकार में है उसमें न्याय नहीं मिल रहा किसी को भी कोई वर्गो उसकी कोई सुनने वाला नहीं है लोग सबा में जिस प्रकार से 140 से ज्यादा सांसदों को निकाल करके ठारा कानून पारित कर लिए मैं समझता हूं कि देश के इत्यास में इस तरह के बात नहीं हुई विपक्स को सुना ही नहीं और आप कह रहे हैं कि टरक चालकों वाली बात पे कि उस कानून को हम अभी लागू नहीं करेंगे कर्शी कानून भी ऐसे उन्होंने लागू किया था दादागिरी से ताना साही से लागू किया था जनता की नहीं सुनी थी उनको वापिस लेना पड़ा इसको भी वापिस लेना पड़ेगा तो मैं समझता हूं कि 2024 के लिए हम लोग तयार है और न्याय यात्रा पूरे देश मे एक और नया संदेश और उरजा का संचार करेगी और लोगों को लगेगा कि कोई तो है जो हमारे को न्याय दिलाने के लिए इस एहंकारी सरकार से लोगा ले रहा है आप देखिए कि परची से सरकार नहीं बनी गया आप परची खुली किसी नेता को पता नहीए पूर्वा मुख्य मंतरी को पता नहीं खाना खाई देजिए साइन कर दीजिए और परची आएगी और वो बनेगा इसलिए मैं परची सरकार बोलता हूँ जो आगे के काम चल रहे हैं मंत्रियों के बटवारे चल रहे हैं जो मंत्री बनाय जा रहे हैं वो भी बहुत उपर से पर्ची आने के बाद में बन रहे हैं वाहनिए मुख्य मंतरी जी का सुवेख विवेक होता है, उनको अधिकार होता है कि वो मुख्य मंतरी जी आला गमान से चल़ा करके एक दो दिन में मंतरी बना लेते हैं उन युल्यों ने मंतरी का मनाएं बताईए उपर से बन कर क्या हैं झाल झाल